और्टलुक में वरिश पत्रकार और दिली में इंदिरा गांधी कला केंद्र के अध्यक्ष राम बाहदुर राय के हवाले से खबर चापी गई थी कि सम्विधान बनाने में डॉक्टर भीम राब अमबेडकर की कोई भूमिका नहीं थी लेक में चपा है कि बी आर अमबेडकर महज एक प्रूफ रीडर थे पत्रका में अमबेडकर की भूमिका को मिथक बताया गया है इस खबर के बाद नया विवाद खड़ा हो गया यूपी में अगले साल विधान सबाच चुनाव होने है हाला कि वरिश पत्रकार राम बहादु राय ने आउटलुक में चपे लेका खंडन किया है उनका कहना है कि इंदिरार राष्ट्रियक कला के इंद्रका ध्यक्ष बनने के बाद उन्होंने कोई इंटर्व्यू नहीं दिया है पत्रिका में उनके हवाले से जो कुछ छपा है वो फर्जी है और वरिश पत्रकार राम यह यहां रहुं कि आपने इंटर्व्यू दिया था आउ wo죠 जो यह का रहा है कि इंद्रा गांदी कलाकेंद्र के अद्यक्ष का यह पहला इंतर्व्यू आई Kai भनाcasting गंबारा की इंटर्व्यू मांगा है ना आउतलक आपने इंटर्व्यू मांगा है न्नराम बादूराय न और इंदरा गांदी कलाकेंदर के अध्यक्स का इंटर्यू बतार जा रहा है। उस इंटर्यू को ज़रा देखिये। उसका, उसमें एक भी सवाल इंदरा गांदी कलाकेंदर के बारे में नहीं है। तो अगर यह चीज नहीं है, तो फिर कैसे आउटलूक पर आया और आपने उसे किलाफ क्या करवाई के। आउटलूक को यह बताना चाहिये, कि क्या वो इंटर्व्यू हुआ है। मैं यह प्रमानित करने की स्थिति में हूं कि कोई इंटर्व्यू नहीं हुआ है। जहां तक करवाई करने का सवाल है तो इंद्रा गांधी कला केंद्र ने एक पत्र आउटलूक के संपादक को लिखा है कि कोई इंटर्व्यू नहीं हुआ है और यह आपका जो दावा है वो सरासर जूट है और जूट-जूट ही होता है कुछ बाते ऐसी भी आ रही है कि यूपी चिनवाओं में आपके जरिये प्रधान मंत्री पर निशाना साधने की कोशिस की जा रही है आउटलूक के से जिसने भी यह करवाया है उसका मकसद दिये रहा होगा कि मीडिया केंपेंच चलाएं तो मीडिया केंपेंच तो आज हमसे बात करने के लिए आपने सुन लिया रामबादू राय जी सीधे साफ तोर पर कह रहे हैं कि इन्होंने आउटलूक को कोई इंट्रिवू दिया ही नहीं है एक साजिश के तहत ये काम किया गया है और जिन लोगों ने भी किया है उनके पास रामबादू राय जी की वे न्यूस वाल इंडिया देली